Welcome to ExamQuiztak. आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Android mobile Excel में स्मार्ट Attendance sheet kaise banaye. अगर आप स्मार्ट Attendance sheet बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो शुरू से अंत तक देखिए। आप इस वीडियो में किसी स्टूडेंट या फिर एम्प्लॉय का स्मार्ट Attendance sheet kaise banaye, तो चलिए हम लोग बनाते हैं। तो यहाँ पे आप सीरियल नंबर मैंने डाल रखा है, यहाँ पे नेम डाल दिया है। आप अपने अनुसार यहाँ पे फादर नेम डाल सकते हैं, यहाँ पे एड्रेस डाल सकते हैं, यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल सकते हैं। तो मैंने एग्जांपल के लिए सिर्फ यहाँ पे सीरियल नंबर को डाल रखा है और नेम को डाल रखा है। यहाँ पे हमें एक महीने का Attendance sheet बनाना है, जो कि मैं एक एक दो हज़ार बीस यहाँ पर डेट डाल देता हूँ। ओके, आप अपने अनुसार डेट को डाल सकते हैं जिस महीने का Attendance sheet आपको तैयार करना है। तो मुझे जनवरी का यहाँ पर डेट मैं डाल देता हूँ। देखिए इस सेल में मैंने फिल कर दिया एक एक दो हज़ार बीस। ओके, यहाँ पे यहाँ पे दो तारीख को यहाँ पे फिल कर देता हूँ। ओके, यहाँ पे दो तारीख फिल कर दिया। तो मैं ऐसे लिखूँगा एक दो, तो मुझे टाइम लगेगा। ओके, लेकिन स्मार्ट तरीके से हम कैसे इसको फिल करेंगे, देखिए इसको सेलेक्ट कर लीजिए दोनों को। ओके, दोनों को सेलेक्ट करके यहाँ पे फिल ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा। इसके बाद देखिए इधर तक यहाँ पे जाकर ट्रैक कर दीजिए। ओके, ट्रैक कर दीजिए आपको जिस डेट तक चाहिए। तो मुझे एक मंथ का मतलब कि इकतीस तारीख तक चाहिए, जनवरी इकतीस, जनवरी में इकतीस दिन होते हैं। तो चलिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हो गया मुझे, यहाँ पे देखिए यहाँ पे हो गया, देखिए यहाँ पे दो के बाद तीन हो गया, चार तारीख हो गया। यहाँ पे देखिए यहाँ पे और यहाँ पे देखिए थोड़ा सा एरर दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे देखिए क्या करना है आपको, जो एक कॉलम होता है ना, कॉलम को इधर ट्रैक कर देंगे थोड़ा थोड़ा। देखिए यहाँ पे सेलेक्ट कर कर, रुकिए थोड़ा सा यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए, इसका कॉलम यहाँ पे सेलेक्ट कर कर कॉलम को बढ़ा दीजिए आप। देखिए यहाँ पे डेट शो होने लगा। इसी तरह आप देखिए यहाँ पे सेलेक्ट कर कर कॉलम को बढ़ा देना है।
कॉलम को बढ़ा देना है। तो देखिए यहाँ पे डेट सेलेक्ट शो होने लगा है। तो इसी तरह मैं बढ़ा देता हूँ कॉलम को। यहाँ पे फाइनल मैं थोड़ा सा वीडियो को रोक दिया था। इसके बाद यहाँ पे देखिए अपने अनुसार यहाँ पे कॉलम को आप लोग बढ़ा दीजिएगा। मैंने यहाँ पे देखिए कॉलम को बढ़ा दिया है और यहाँ पे मैंने देखिए इकतीस तारीख तक लिख रखा है। ओके, तो यहाँ पे आप लोगों को देखिए यहाँ पे इस कॉलम को थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। इसके बाद इस भी कॉलम को बड़ा कर लेते हैं और इस कॉलम को बड़ा कर लेते हैं। ओके, कॉलम को बड़ा हो गया। यहाँ पे देखिए यहाँ पे हम टोटल यहाँ पे सेलेक्ट कर कर यहाँ पे एडिट पे कर कर यहाँ पे बराबर लगाकर ओके, या फिर टोटल लिख देता हूँ, बराबर नहीं अभी टोटल लिख देता हूँ, T O T L total, ठीक है, टोटल हो गया। इसका बराबर लगाकर पी लिख देता हूँ। ओके, पी का मतलब होता है प्रेजेंट। ओके, यहाँ पर टोटल लिख देता हूँ, T O T L total बराबर यहाँ पर लगा देता हूँ और ये लिख देता हूँ, ठीक है, टोटल प्रेजेंट और ए से एब्सेंट हो जाएगा, टोटल एब्सेंट यहाँ पे, यहाँ पे इसके बाद यहाँ पर टोटल बराबर लगाकर एच लिख देता हूँ। एच का मतलब होता है हॉलीडे। ओके, तो देखिए यहाँ पे टोटल प्रेजेंट हो जाएगा, टोटल एब्सेंट हो जाएगा, टोटल हॉलीडे। ओके, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पर मैं तीनों को सिलेक्ट कर कर तीनों सेल को थोड़ा सा हम इसको कलर में फिल कर देता हूँ, बोल्ड कर देता हूँ ताकि अच्छा लगे। ओके, यहाँ पे मैं तीनों का बॉर्डर लगा देता हूँ। ओके, यहाँ पे थोड़ा सा कलर रेड कलर का कर देता हूँ। यहाँ पे बैकग्राउंड थोड़ा सा फिल कर देता हूँ, अच्छा बैकग्राउंड नहीं लग रहा है, चलिए थोड़ा सा हम इसमें पीला कर देता हूँ। हाँ, अब थोड़ा सा अच्छा लग रहा है। अब देखिए कि यहाँ पे ऐसा देखिए यहाँ पे किसी भी एम्प्लॉय यहाँ पर नाम मैं थोड़ा सा फिल कर देता हूँ। देखिए यहाँ पे अपने अनुसार आप सीरियल नंबर डाल सकते हैं। आप चाहे जितना भी स्टूडेंट या फिर किस जितना भी एम्प्लॉय का आप नाम और सीरियल नंबर डाल सकते हैं, अपने अनुसार एड्रेस वगैरह भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे सीरियल नंबर फिल कर देता हूँ एक, दो, ठीक है। यहाँ पर मान लीजिए कि मेरे पास पचास स्टूडेंट हैं तो एक दो तीन चार लिखूंगा तो टाइम लगेगा, इसलिए मैं एक दो लिख कर इसके बाद यहाँ पे दोनों सेल को सिलेक्ट कर कर यहाँ पे फिल का ऑप्शन आ रहा है, फिल पे क्लिक कर कर नीचे तक आप जितना ट्रैक करना चाहते हैं, पचास सौ दस जितना तक ट्रैक करना चाहते हैं आप ट्रैक कर दीजिए। तो मैं एग्जाम्पल के लिए इस वीडियो में आप लोग को बता रहा हूँ, तो मैं सिर्फ सात सीरियल नंबर तक ट्रैक करता हूँ। ओके, यहाँ पे नाम आप लोग लिख लीजिए, तो नाम लिख लीजिए आप लोग, तो मैं नाम लिख देता हूँ अमित। ओके, इसके बाद अमित के बाद यहाँ पे देखिए, अमित के बाद यहाँ पे मैंने अमित नाम लिख दिया, यहाँ पे नाम लिख देता हूँ एडिट कर कर। ओके, सेकेंड नाम मतलब सीरियल नंबर दूसरा, जो कि यहाँ पर नाम रख देता हूँ रवि। ओके, और यहाँ पे नाम रख देता हूँ तीसरे में तीस अजित। ओके, चौथे में रोहित नाम रख देता हूँ। ओके, आप अपने अनुसार नाम रख दीजिएगा जो भी आप बनाना चाहते हैं, जिस स्टूडेंट का या फिर जिस एम्प्लॉय का, तो आप अपने अनुसार नाम लिख लीजिएगा। यहाँ पे पाँचवें पे उदित लिख देता हूँ। ओके, चलिए यहाँ पे हम इनका जितने भी नेम है इनका मतलब कि प्रेजेंट और एब्सेंट को दर्शाना है कि किस दिन इन ये आए थे काम करने। मान लीजिए मैंने इस वीडियो में एम्प्लॉय के तौर पे बता रहा हूँ Attendance sheet बनाना। ओके, आप स्टूडेंट के तौर से भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप और सेल बढ़ाकर आप father name, address, village, mobile number वगैरह डाल सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ओके, तो यहाँ पे अमित कुमार को यहाँ पे प्रेजेंट करना है, मतलब कि अमित कुमार एक एक दो हज़ार बीस को काम किए थे, मतलब कंपनी में आए थे। तो यहाँ पे पी, ठीक है, यहाँ पे पी जब फिल करेंगे तो ये ऑटोमेटिक यहाँ पे काउंट कर दे। यहाँ पे देखिए जो यहाँ पे हमने टोटल पी मतलब प्रेजेंट, ओके, टोटल जितने भी प्रेजेंट हुआ है वो मतलब कंपनी में जितने भी काम किया इकतीस दिन में, यहाँ पे ऑटोमेटिक प्रेजेंट हो जाए, ऑटोमेटिक एब्सेंट हो जाए, मतलब कंपनी में कितने दिनों तक वो काम पे नहीं किया है या फिर काम पे नहीं गया है, तो यहाँ पे एब्सेंट पे और टोटल काउंट करके आ जाए। यहाँ पे टोटल जो यस लिखा है हॉलीडे, मतलब जो जितनी भी छुट्टी है संडे को वो भी इंक्लूड कर देता हूँ हॉलीडे में। ओके, मतलब छुट्टी को हम यस से दर्शा देता हूँ हॉलीडे में। आप अपने अनुसार दर्शा सकते हैं। यहाँ पे संडे भी आप अलग से सेल बना सकते हैं, लेकिन मैंने तीन यहाँ पे आपको बताएं। ओके, तो चलिए फार्मूला कैसे काम करता है यहाँ पे आप लोग को थोड़ा सा ध्यान देना होना है, यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान देना है। ओके, तो चलिए जिस इस सेल के नीचे सेलेक्ट कर लीजिए, टोटल के नीचे। ओके, सेल को सेलेक्ट कर कर यहाँ पे एडिट पे जाएंगे। ओके, जब आप लोग एडिट पे जाएंगे तो यहाँ पे बराबर लगाएंगे। इसके बाद देखिए काउंट इफ, काउंट इफ लिखेंगे। ओके, तो काउंट इफ लिखेंगे तो देखिए यहाँ पे आ जा रहा है, यहाँ पे काउंट इफ सेलेक्ट कर लीजिए। ओके, आपसे ये पूछ रहा है रेंज, तो आप लोग रेंज दे दीजिएगा। थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान से देना होगा रेंज, मतलब जितना डेट है जब से जब तक। अगर आप पंद्रह दिन का बना रहे हैं तो पंद्रह दिन का भी बना सकते हैं। तो मान लीजिए कि मैं यहाँ से रेंज देना चाहता हूँ एक एक दो हज़ार बीस को। यहाँ पे आप लोगों को ध्यान देना है, यहाँ पे आप लोग अच्छे से करेंगे तभी फार्मूला काम करेगा, जो फार्मूला बता रहा हूँ आपको। ओके, तो देखिए यहाँ पे रेंज को थोड़ा सा आपको सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पे थोड़ा सा देखिए रेंज को सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पे देखिए रेंज को सेलेक्ट कर कर पूरा मैं ट्रैक कर लेता हूँ जहाँ तक मुझे, अगर आपको नौ तारीख तक बस शो कराना है तो नौ तारीख तक करा लीजिएगा, पंद्रह मुझे तो इकतीस तारीख तक देखना है। ओके, कि एक महीने के एम्प्लॉय काम करते हैं कि नहीं। तो यहाँ पे देखिए मैं कर लेता हूँ, आपको दिखाने के दिखा रहा हूँ थोड़ा सा। देखिए फाइनली मेरा इकतीस तक हो गया। ओके, तो यहाँ पे देखिए इकतीस तक रेंज को सिलेक्ट कर लिया, इकतीस एक दो हज़ार बीस तक। ओके, मतलब एक मंथ पूरा जनवरी को सिलेक्ट कर लिया। ओके, यहाँ पे कॉमा लगाएंगे। ओके, कॉमा लगाकर यहाँ पे डबल इन्वर्टर कॉमा को डबल इन्वर्टर कॉमा लिखेंगे। इसके बाद पी को, क्योंकि हम ऊपर टोटल पी है ना, पी को लिखेंगे। इसके बाद डबल इन्वर्टर को कॉमा से क्लोज कर देंगे पी को। ओके, यहाँ पे जो सही का चिन्ह दिखाई दे रहा है इस पे क्लिक कर देंगे। ओके, मेरा जीरो आ गया, मतलब अभी कहीं पे मैं प्रेजेंट नहीं लगाया हूँ इसलिए जीरो दिखाई दे रहा है। ओके, आप इसको सिलेक्ट कर कर फिल पे जाएंगे, फिल पर नीचे तक ट्रैक कर देंगे। आपको ध्यान देना है कि मेरा जितना एम्प्लॉय हैं उतना तक नीचे तक ट्रैक करना है। आप ज़्यादा ही कर दीजिए ताकि फार्मूला काम करेगा, अगर कम करेंगे तो नहीं काम करेगा, आप ध्यान देना है। तो मैं यहाँ तक कर लेता हूँ। ओके, तो मेरा एक फार्मूला हो गया, मतलब कि मैं किसी का एम्प्लॉय का पी भरूंगा, प्रेजेंट करूंगा तो यहाँ पे काउंट कर देगा। तो फाइनली पी वाला मेरा हो गया। आप देखते हैं एब्सेंट को, ओके। तो यहाँ पे आप एब्सेंट वाले पे के नीचे सेल को सेलेक्ट कर कर एडिट करेंगे। इसके बाद आप बराबर लगाएंगे, इसके बाद काउंट, तो काउंट आप लिखेंगे count if, okay. Count if लिखकर इसके बाद रेंज को सिलेक्ट करेंगे। उसी तरह रेंज को आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। आप उसी तरह रेंज को सिलेक्ट कर लीजिए। और आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अभी तक चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। चलिए हम सेलेक्ट करते हैं। उसी तरह जो सेलेक्ट कर कर आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है, रेंज को देना है, ओके। तो यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप ज़रूर हमें कमेंट कर कर बताइएगा। अगर आपके मोबाइल में Excel में आप यूज कर रहे हैं, अगर Android Excel एप्लीकेशन आप यूज कर रहे हैं, कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है तो आप लोग हमें ज़रूर कमेंट कर कर हमसे बात कर सकते हैं। और कोई भी प्रॉब्लम हो इससे संबंधित, Excel से संबंधित, तो वे क्वेश्चन हमसे आप पूछ सकते हैं और मैं उसका जवाब आपको देने का प्रयास करूंगा। तो ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करिए जिनको ज़रूरत है कि हम कंपनी में डाटा एंट्री ऑपरेटर बनेंगे या फिर कंपनी में Excel पे काम करना चाहेंगे। तो ये वीडियो उनके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में Excel का मेन चीज़ को बताया गया है, स्मार्ट Attendance sheet बनाना, क्योंकि ज़्यादातर कंपनी में यही होता है, स्मार्ट, स्मार्ट शीट Attendance और सैलरी शीट को बनाया जाता है। तो यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर रखा है, सेलेक्ट कर दिया। आप देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, सेलेक्ट कर कर इसके बाद कॉमा लगाएंगे। कॉमा के बाद यहाँ पे आपको इसके बाद इन्वर्टर कॉमा में आपको पी लिखना, यहाँ पे पी लिखा है ना, पी के लिए यहाँ पे ए लिखना होगा आपको, क्योंकि एब्सेंट हमें चाह रहा है, प्रेजेंट तो हो गया यहाँ पे काउंट कर लेगा, लेकिन एब्सेंट यहाँ पे तो आपको ए लगा देना है। इसके बाद आपको इन्वर्टर कॉमा को क्लोज कर देना है। यहाँ पे देखिए आपका यहाँ पे जीरो हो गया है ना एब्सेंट, अभी किसी का भी मैं फिल नहीं किया हूँ डाटा एब्सेंट या प्रेजेंट। ओके, तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर कर आपको क्या करना है, यहाँ पे फिल पे जाना है। फिल के पे क्लिक कर कर यहाँ पर आपको नीचे तक ट्रैक कर लेना है जहाँ तक आप ट्रैक करना चाहते हैं। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा जितने भी एम्प्लॉय होंगे उनके बराबर आपको नीचे तक फिल करना है। ओके, तो हमारा टोटल प्रेजेंट का हो गया, एब्सेंट का हो गया। यहाँ पे हॉलीडे मतलब कि छुट्टियाँ का टोटल जितने भी छुट्टी हैं उसका भी आना चाहिए। तो इसके लिए हम वही फार्मूला का यूज़ करेंगे। इस पे जाकर सेल पे एडिट करेंगे, इसके बाद बराबर लगाएंगे, इसके बाद काउंट if का प्रयोग करेंगे। काउंट if का प्रयोग कर कर यहाँ पे रेंज को सिलेक्ट करेंगे, वहीं रेंज को सिलेक्ट करेंगे, जो रेंज जो आप देना चाहते हैं उस रेंज को सिलेक्ट कर लीजिए। तो मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। अगर आपको Excel में कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो आप लोग ज़रूर कमेंट कर कर बताइएगा। और ये वीडियो को देखने से के बाद आप लोगों को अच्छी तरह से स्मार्ट Attendance sheet बनाना सीख जाएंगे Excel में। अगर कोई प्रॉब्लम भी होती है तो आप लोग ज़रूर कमेंट कर कर बताइएगा। ओके, तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। ओके, सेलेक्ट यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, चलिए यहाँ पे फिर से मैंने सेलेक्ट कर लेता हूँ रेंज को। वहाँ यहाँ पे फिर से मैं थोड़ा सा रेंज को सिलेक्ट कर ले लेता हूँ। तो चलिए सेलेक्ट कर लिया, ले रहा हूँ यहाँ पे। और यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि ऑटोमेटिक फार्मूला काम करता है कि नहीं। ओके, सिलेक्ट कर कर हम लोग प्रेजेंट को लगाएंगे, एब्सेंट को लगाएंगे और देखेंगे ऑटोमेटिक फार्मूला काम करता है कि नहीं। ओके, तो ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए जिसको ज़रूरत है। ओके, मैं फाइनल यहाँ पे सिलेक्ट कर कर यहाँ पे कॉमा लगाता हूँ। इसके बाद डबल इन्वर्टर कॉमा में यहाँ पे एच को हमको दर्शाना है हॉलीडे। इसके बाद डबल इन्वर्टर कॉमा को क्लोज करता हूँ। यहाँ पे सही का चिन्ह दिखाई इस पर क्लिक कर देता हूँ। ओके, यहाँ पे जीरो दिन हॉलीडे मतलब अभी कोई डाटा फिल नहीं किया हूँ। यहाँ पे फिल कर कर यहाँ पर नीचे तक आप लोग ट्रैक कर दीजिए। यहाँ पे आ गया मतलब टोटल हॉलीडे जीरो। अब दिखाते हैं आपको मेरा जो फार्मूला है वो काम करेगा कि नहीं। ओके, तो आप लोग यहाँ से देखिए, अच्छे से देखिएगा, ये फार्मूला काम बिल्कुल करेगा और स्मार्ट तरीके से आप Attendance sheet बनाना सीख जाएंगे। ओके, तो चलिए यहाँ पे मैं फिल करता हूँ एक तारीख को अमित कुमार, यहाँ पे एडिट पे जाएंगे और एक तारीख को इन्होंने आया था कंपनी में काम करने, तो इनको पी से दर्शाते हैं प्रेजेंट को। ओके, तो यहाँ से पी को दर्शा दिया, पी को। यहाँ पे देखिए रवि कुमार को भी दर्शा देता हूँ प्रेजेंट, इन्होंने भी कंपनी में आया था काम करने के लिए एक तारीख को। ओके, और अजीत कुमार को यहाँ पे एब्सेंट कर देता हूँ। ओके, एडिट पे जाके यहाँ पे इनको एब्सेंट कर देता हूँ। तो देखिए एब्सेंट हो गए हैं अजीत, और देखिए यहाँ पे एब्सेंट हो गए हैं। इसके बाद रोहित कुमार को भी एब्सेंट कर देता हूँ, यहाँ पे रोहित कुमार को भी एब्सेंट कर देता हूँ। और देखिए उदित कुमार को, उदित लिखा है यहाँ पे, इनको प्रेजेंट कर देता हूँ। ओके, तो मैंने एक दिन का डाटा भर दिया है, मतलब एक तारीख को मैं भर चुका हूँ। यहाँ पे देखिए अमित कुमार प्रेजेंट हैं, रवि कुमार प्रेजेंट हैं, इसके बाद उदित कुमार, तीन लोग प्रेजेंट हैं। ओके, इसका देखिए सीरियल नंबर को भी आप देख लीजिएगा। तो देखिए अमित कुमार, अमित कुमार पहले पे है ना, और उदित कुमार लास्ट पे हैं, पाँचवें नंबर पे, ठीक है। इसके बाद अजीत कुमार बीच में, बीच में है, तीसरे नंबर पे अजीत, ठीक है, यहाँ पे अजीत लिखा है, तो बीच में तीसरे इन्होंने एब्सेंट है। ओके, तो यहाँ पे देखिए बीच वाला देखिएगा, आप यहाँ पे आएंगे, देखिए यहाँ पे जब आप आ जाएंगे, देखिए यहाँ पे देखिए, देखिए, देखिए अमित कुमार पहले पे थे, तो मतलब प्रेजेंट हैं अमित कुमार, और उदित कुमार भी, और रवि कुमार भी प्रेजेंट हैं, और अजीत कुमार दूसरे नंबर पे थे, और इसके बाद रोहित कुमार भी थे चौथे नंबर पे, वो लोग क्या थे, एब्सेंट थे। तो यहाँ पे एब्सेंट ऑटोमेटिक काम कर रहा है। आपको दिखा देता हूँ थोड़ा सा यहाँ पे इकतीस तारीख को। चलिए इकतीस तारीख को अपने अनुसार वहाँ पे प्रेजेंट एब्सेंट आप फिल कर दीजिएगा। मैं यहाँ पे ही दिखाता हूँ ताकि आप ये समझ लें कि फार्मूला काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तीस एक तारीख को, तीस एक दो हज़ार बीस को मैं दिखा रहा हूँ कि फार्मूला सच में काम करता है कि नहीं करता है। तो यहाँ पे देखिए मैं भरता हूँ, पी को भरता हूँ। ओके, तो पी में मेरा एक दिन पहले का था, मैं एक दिन एक तारीख को काम किया हूँ। इसके बाद देखिए इकतीस तारीख को मैं नहीं, तीस तारीख को मैं फिल करता हूँ और इकतीस तारीख को फिल करता हूँ। तो देखिए तीस तारीख को यहाँ पे देखिए काउंट हो चुका है टू, टोटल प्रेजेंट टू। ओके, यहाँ पे देखिए इकतीस तारीख को मैं फिल करता हूँ पी, यहाँ पे इकतीस तारीख को पी फिल कर देता हूँ। देखिए यहाँ पे तीन हो जाएगा। ओके, यहाँ पे देखिए इनका, देखिए इनका, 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 इनका देखिए अभी एब्सेंट इन, इनका एक भी नहीं है। दूसरा नंबर वाला देखिए, तो इनको मैं एडिट कर पर जाकर यहाँ पे एब्सेंट कर देता हूँ। तो देखिए इनका, देखिए यहाँ पे दे रहा है ना सेकेंड वाला एब्सेंट, एक को नहीं, देखिए ना यहाँ पे दिखाई दिखाई दे रहा होगा, देखिए एक भी नहीं है ना एब्सेंट। यहाँ पे फिल करूँगा तो ये एब्सेंट दिखा देगा, देखिए एक एब्सेंट हो गए हैं। ओके, तो ये फार्मूला काम कर रहा है, आप समझ चुके होंगे। अभी पूरा डाटा को मैं फिल कर, कर देता हूँ यहाँ पे वीडियो को थोड़ा सा रोक के। ओके, देखिए यहाँ पे मैंने यहाँ पे हॉलीडे, ओके एक एक दिखाई दे रहा है, ठीक है। मैंने सिर्फ एक दिन हॉलीडे भरा हूँ। देखिए यहाँ पे एम्प्लॉय सीट में देख लीजिए। ओके, यहाँ पे देखिए Attendance sheet में एम्प्लॉय का जितने भी Attendance sheet बना है डेट बाय डेट, तो उनमें देख लीजिए किसी में हॉलीडे का छुट्टी नहीं किया हूँ। यहाँ पे अपने अनुसार आप बना सकते हैं। देख लीजिए यहाँ पे एक भी छुट्टी नहीं है। आप देख लीजिए Attendance sheet में के डेट में बस सिर्फ एक दिन है, उनतीस एक दो हज़ार बीस को मैंने एच एच भरा हूँ और सिर्फ कोई नहीं। तो यहाँ पे देखिए हॉलीडे एक एक दिखाई दे रहा है, मतलब कि हॉलीडे का एक छुट्टी है। तो इस तरह आपका आसानी से आप लोग Attendance sheet बना सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप मान लीजिए यहाँ पे प्रेजेंट हुए हैं उन्नीस दिन, ठीक है, ओके, उन्नीस दिन प्रेजेंट हुए हैं, इनका सैलरी कितना बनता है, कितना पर मंथ है इनकी सैलरी, तो उन्नीस दिन का कितना इनको सैलरी मिलेगा, क्योंकि इन्होंने तो, तो और इन्होंने एब्सेंट तो भी होगा, क्योंकि यहाँ पे इन्होंने दस दिन एब्सेंट है और एक दिन हॉलीडे की छुट्टी है। हॉलीडे की छुट्टी जब रहती है तो आपकी सैलरी मिलती है कि नहीं, ये आपकी कंपनी के ऊपर डिपेंड है। और आपको उन्नीस दिन का कितना सैलरी होगा, तो इस सब अगर आप सीखना चाहते हैं तो आप लोग, आप लोग इसी वीडियो के नीचे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। मैं यहीं पे एक यहाँ पे थोड़ा सा सेल को यहाँ पे कॉलम को बढ़ाकर यहाँ पे ऑटोमेटिक उन्नीस डे का उन्नीस दिन का कितना आपका सैलरी बनता है ऑटोमेटिक आ जाएगा सैलरी। आपको ज़्यादा कुछ करने की प्रॉब्लम नहीं है, फार्मूला का बस यूज कर लीजिए। यहाँ पे स्मार्ट तरीके से आपका जितने भी दिन लोग ने काम की है उनका सभी का सैलरी बन जाएगा।
अगर ऐसा आप सीखना चाहते हैं कि सैलरी शीट बनाइए या फिर किसी भी स्कूल का या फिर कोचिंग का फीस मैनेजमेंट कैसे करें, मतलब कि किसी स्टूडेंट ने जनवरी में कितने फीस जमा किया है, मार्च में वो कम फीस जमा करते हैं और अप्रैल में ज़्यादा फीस जमा कर लेते हैं करते हैं, तो उनको अपने मोबाइल में कैसे Excel sheet तैयार करें, वो भी स्मार्ट तरीके से। तो ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप लोग इसी वीडियो के नीचे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.